Hello everyone, this is Kanish Jain, Alpha Plus Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 8.2 क्वेश्चन नंबर 5। इसमें कहा है कि एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में ई और एफ क्रमशः भुजाओं ए बी और सी डी के मध्य बिंदु हैं। दर्शाइए कि ए एफ और ई सी विकर्ण बी डी को समत्रिभाजित करते हैं। ये आपके क्वेश्चन में कहा है। तो देखिए सबसे पहले आप देख लीजिए कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज दिया हुआ है जिसमें ए बी का मध्य बिंदु जो है ई है और सी डी का मध्य बिंदु एफ है। फिर उन्होंने कहा कि ये जो ए एफ और ई सी, इनको मिला दिया हमने, ए एफ को ई सी, ए को एफ से, ई को सी से मिला दिया और बी को डी से तो मिला ही है जो कि विकर्ण है। तो यहां पर उन्होंने कहा ये जो ए एफ और ई सी है ये विकर्ण बी डी को समत्रिभाजित करते हैं। समत्रिभाजित का मतलब होता है समान तीन भागों में बांटना। सम का मतलब समान, त्रि का मतलब तीन, विभाजित मतलब बांटते हैं। तो यहां पर क्या होगा, हम इसको नाम दे देते हैं कि जैसे ए ई मतलब ए एफ जो विभाजित कर रहा है यहाँ पर जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहा है उसको नाम दे दीजिए आप पी नाम दे दीजिए, और इसी तरीके से ई सी को नाम दे दीजिए, यहाँ पे क्यू नाम दे दीजिए। तो आपको सिद्ध क्या करना है कि डी पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू बी, समान तीन भागों में किसको बांटा, बी डी को। किसने बांटा, ए एफ और ई सी ने। ये आपको यहां पर सिद्ध करना है। तो लिख दीजिए यहां पे सिद्ध करना है डी पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू बी। इससे पहले जो दिया हुआ है वो आपको लिखना अवश्य होता है, फिर सिद्ध करना है। और अब देखिए प्रमाण किस तरीके से हम इसको सिद्ध कर सकते हैं। देखिए यहां पे सरल सी बात है कि यहां पर आपको सिद्ध करना है कि ये बराबर ये बराबर ये। तो इसका मतलब देखिए अगर हम जो है ये बात करिए, अगर पी बी में अगर क्यू को मध्य बिंदु सिद्ध कर दें, अगर सबसे पहले क्यू को मध्य बिंदु सिद्ध कर दें तो ये वाला पार्ट इस पार्ट के बराबर हो जाएगा, एक बात क्लियर हो जाएगी आपको। और अगर हम पी को भी मध्य बिंदु सिद्ध कर दें तो ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल हो जाएगा, और जब ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल है, ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल है, ये तीनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो अब आपका जो मेन काम है वो क्या है, पी और क्यू को मध्य बिंदु सिद्ध करना। अब इसको किस प्रकार से सिद्ध करेंगे, मध्य बिंदु प्रमेय लगानी होगी। तो कैसे लगाएंगे, अगर मैं ए पी बी, अगर हम इस त्रिभुज में, त्रिभुज ए पी बी में मध्य बिंदु प्रमेय लगा दें, किस प्रकार से लग सकती है, क्योंकि आप जानते हैं कि ए पी बी में एक भुजा का मध्य बिंदु दिया हुआ है ई जो है। अब ई से अगर मैं इस भुजा के समांतर, मतलब ए पी बी त्रिभुज को देखना सिर्फ आप, तो ई से किस भुजा के समांतर, ए पी के समांतर भुजा क्या होनी चाहिए, ई क्यू होनी चाहिए। तभी तो वो कहेंगे कि भाई वो तीसरी भुजा को, ये जो ई क्यू होगा, अगर ये ई क्यू समांतर ए पी हो गया तो ये ई क्यू जो होगा वो तीसरी भुजा क्या है, पी बी को समद्विभाजित करती है, तो क्यू मध्य बिंदु आ जाएगा। लेकिन क्या ई क्यू ए पी के समांतर है? भाई ये तो दिया हुआ नहीं हमें। तो अब आपको सिद्ध क्या करना है, मतलब इससे को सिद्ध करने से पहले आपको जो है ये भी दिखाना होगा कि ई क्यू क्या है, ए पी के समांतर है। या आप कह सकते हैं क्योंकि ई क्यू भुजा क्या है, पूरी ई सी तो है, अगर आप इसको आगे बढ़ा रखे हैं यहाँ पे ई सी है, मतलब ई सी को ए एफ के समांतर पहले अपने को सिद्ध करना होगा। और ये सिद्ध करने के लिए सरल सी बात है कि आप ए ई सी एफ ये जो चतुर्भुज आपको दिखाई दे रहा है इसको समांतर चतुर्भुज सिद्ध कर दीजिए, फिर आपका जो क्वेश्चन है बड़े ही आराम से सोल्व हो जाएगा। देखिए तो इसको समांतर चतुर्भुज सिद्ध करना है, तो देखिए प्रूफ में सबसे पहले देख लीजिए कि समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी है, तो उसी में ले लेते हैं कि समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में आप जानते हैं ए बी सी डी में एक बात आपको पता है कि ए बी समांतर है सी डी के, क्योंकि वो समांतर चतुर्भुज का पार्ट है, यहाँ पे ए बी समांतर है सी डी के। चलिए, और या इसको आप क्या कह सकते हैं भाई, ए बी समांतर है सी डी के, या ए ई भी समांतर है एफ सी कह सकते हैं। भाई इसका ही तो पार्ट है, ए बी का ही पार्ट है ए ई, और ऐसे ही सी डी का ही पार्ट है एफ सी, तो या कह सकते हैं ए बी समांतर सी डी या ए ई समांतर है एफ सी के। क्लियर हो जानी चाहिए वाली बात। चलिए अब उसके बाद क्या किया हमने, इसी तरीके से, क्योंकि ये समांतर हो गए, अब इसी तरीके से आप बराबर भी कह सकते हैं। कैसे कि भाई ए बी जो है वो क्या होगा, बराबर होगा सी डी के, ए बी बराबर होगा सी डी के। क्यों हुआ बराबर? क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा जो होती है वो समांतर भी होती है बराबर भी होती है। तो आप लिख सकते हैं समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा बराबर होती है। चलिए ये भी बराबर हो गई। अब हम क्या करते हैं, ए बी बराबर सी डी है, अगर हम इसको हाफ कर दें, हाफ ए बी बराबर हाफ सी डी लिख सकते हैं इसको ऐसे, तो हाफ ए बी क्या होगा, देखिए ए बी का आधा क्या होगा, क्योंकि ए बी का आधा क्या होगा, क्योंकि ई क्या है मध्य बिंदु है, तो ए बी ए ई बराबर ई ई बी, या तो ए ई कह लीजिए या ई बी कह लीजिए, ई बी का हमें काम नहीं है, हम ए ई कह लीजिए, कह लेते हैं इसको। हाफ ऑफ ए बी क्या होगा, ए ई हो जाएगा। इसी तरीके से हाफ ऑफ सी डी जो होगा, सी डी का आधा एफ सी कह देंगे हम जो है एफ सी। तो आपको पता लग गया कि ए ई समांतर भी है एफ सी के, ए ई समांतर भी है एफ सी के, और ए ई बराबर भी है एफ सी के। इसको समीकरण एक कह दीजिए, इसको समीकरण दो कह दीजिए, और समीकरण एक व दो से, एक व दो से आप जानते हैं अगर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर भी हैं समांतर भी है तो उसको आप समांतर चतुर्भुज कह सकते हैं। तो समीकरण एक और दो से आपको पता लगता है कि ए ई एफ सी जो है या सी एफ जो है, ए ई सी एफ एक समांतर चतुर्भुज है। ये यहां से सिद्ध हो गया आपका, समांतर चतुर्भुज है। अब देखिए जब हमने ए ई सी एफ को समांतर चतुर्भुज सिद्ध कर दिया तो अब समांतर चतुर्भुज की तो सम्मुख भुजा बराबर समांतर, ये आप जानते ही हैं। इसका मतलब क्या होगा, ए एफ बी ई सी के समांतर होगा, मतलब ए एफ समांतर होगा ई सी के। क्लियर हो गई। देखिए अब ए एफ समांतर है ई सी के, या आप ए पी समांतर ई क्यू कह दीजिए, या ए पी समांतर ई क्यू कह दीजिए, या एक और कह सकते हैं वो आगे काम आएगा, ए पी समांतर ई क्यू कह दीजिए, या ये एफ पी समांतर या पी एफ समांतर क्यू सी कह लीजिए, पी एफ समांतर क्यू सी कह लीजिए आप। यहां पे इतना आपको क्लियर हो गया होगा। इसको एक और समीकरण मान लीजिए, इसको समीकरण तीन कह दीजिए आप। चलिए ये काम था हमारा समांतर का। अब आपको सिर्फ और सिर्फ मध्य बिंदु प्रमेय लगानी है, जो कि आराम से सोल्व हो जाएगा। देखिए मध्य बिंदु प्रमेय लगाते हैं सबसे पहले त्रिभुज ए पी बी में, त्रिभुज ए पी बी में। देखिए त्रिभुज ए पी बी की अगर हम बात करें, क्या पता है आपको, ई जो है ए बी का मध्य बिंदु है, ई ए बी का भुजा ए बी का मध्य बिंदु है। साथ ही आपको क्या पता है, एक और बात मालूम है कि ये जो ई क्यू है, क्योंकि इसके लिए ये बात होनी जरूरी है ना, ई क्यू समांतर होनी चाहिए ए पी, ई क्यू समांतर ए पी, ई क्यू समांतर ए पी अभी सिद्ध किया है, ई क्यू समांतर है ए पी के। और आप जानते हैं कि किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से दूसरी भुजा के समांतर, ई क्यू समांतर ए पी, दूसरी भुजा है इसकी ए पी बी की समांतर खींची गई रेखा, ये जो ई क्यू खींची गई रेखा वो तीसरी भुजा को, तीसरी भुजा क्या है इसकी ए पी बी की, पी बी जो है उसको क्या करती है, समद्विभाजित करती है। तो यहां से क्या पता लग गया कि ई ए बी का मध्य बिंदु है, ई क्यू समांतर है ए पी के, अतः मध्य बिंदु पर में, मध्य बिंदु पर में 8.10 से, ये प्रमेय आपको यहां पर लिखनी है ब्रैकेट में करके, अवश्य लिखेगा जो है, ठीक है। चलिए इससे आपको पता लग गया कि ई क्यू जो है, ई क्यू भुजा ई क्यू होगी ना, ये ई क्यू जो होगा वो बी पी को समद्विभाजित करती है, बी पी को समद्विभाजित करती है, समद्विभाजित करती है, या आप कह सकते हैं, या भाई इसको सरल तरीके से कहा जाए कि क्यू जो होगा वो बीपी का मध्य बिंदु होगा, क्यू बीपी का, भुजा बीपी का मध्य बिंदु होगा, या, या एक और बात आप कह सकते हैं कि पी क्यू बराबर क्यू बी, तो आप यहां पे कह सकते हैं पी क्यू बराबर क्यू बी। इसलिए लिख दिया ये सब कि यहां पे समीकरण तीन बनी, अब यहां पे समीकरण चार बन जाएगी, आराम से ये जो है सिद्ध हो जाएगा। अभी हमने ये वाला त्रिभुज ए पी बी लिया था, ए पी बी लेकर अब हमने क्या सिद्ध कर दिया, क्यू बिंदु को मध्य बिंदु सिद्ध कर दिया। अब आपको सिद्ध क्या करना है, पी को भी मध्य बिंदु सिद्ध करना है। इसके लिए आप इसका अपोजिट यहां से इस तरीके से ट्रायंगल ले लीजिए, त्रिभुज ले लीजिए, सी डी क्यू या सी क्यू डी, कोई भी आप, अ, इसको कह सकते हैं यहाँ पे। तो यहां पर आप देख लीजिए त्रिभुज सी क्यू डी में, देखिए त्रिभुज सी क्यू डी आपको दिख रहा होगा, सी क्यू डी, इसमें पता है आपको पी क्या है, अगर पी क्या है डी क्यू का मध्य बिंदु है, भुजा डी क्यू का, तो पी भुजा डी क्यू का मध्य बिंदु है। और साथ ही क्या होना चाहिए, ये जो पी एफ भुजा होनी चाहिए वो क्यूसी के समांतर होनी चाहिए। तो साथ ही लिख दीजिए आप पी एफ समांतर है क्यूसी। क्यों है पी एफ समांतर क्यूसी, आपने अभी देखा था ना यहां सिद्ध किया था हमने, ये पी एफ समांतर है क्यूसी कैसे सिद्ध हुआ था, क्योंकि आपको पता है ए एफ समांतर है ईसी के, क्योंकि वो समांतर चतुर्भुज था, तो इसके लिए ये वाला पार्ट जो होगा वो भी समांतर होगा, पी एफ समांतर क्यूसी है। तो अब लगा दिए, इसलिए मध्य बिंदु पर में, मध्य बिंदु पर में 8.10 से इस प्रमेय को अवश्य लिखना है आपको फिर से जो है। और इस प्रमेय से आपको क्या पता लगता है कि F जो होगा, ये यहाँ पे P जो होगा वो क्या होगा, यहां पर P, अ, ना होकर यहाँ पे जो है गलती हमने कर ली है यहाँ पे एक, कि ये जो है F जो है CD का मध्य बिंदु था, F भुजा CD का मध्य बिंदु है, F जो है CD का मध्य बिंदु है, जिसके कारण जो PF भुजा होगी वो QC के क्या है, अ, मतलब PF QC के समांतर थी, और F जो है CD का मध्य बिंदु था, जिसके कारण मध्य बिंदु पर में से आपको पता लगता है कि जो ये P होगा, ये PF जो होगी, PF जो होगी वो किसको, DQ को समद्विभाजित करती है, DQ को समद्विभाजित, समद्विभाजित करती है। और ये जो P होगा वो इसलिए समद्विभाजित करती है, इसका मतलब ये P DQ का मध्य बिंदु होगा, P DQ का मध्य बिंदु होगा। और इसको क्या कह सकते हैं, डीपी बराबर, इसीलिए डीपी बराबर PQ। Clear हो गई थी बात। वहां पे एक मिस्टेक हुई थी कि यहां पे हमने P को मध्य बिंदु गलती से लिया गया, वो मध्य बिंदु F था, F जो है CD का मध्य बिंदु होगा, F CD का मध्य बिंदु होगा, और F के समांतर मतलब F से होकर जो है समांतर खींची गई जो रेखा है वो PF है, जो कि किसके समांतर है, CQ के समांतर है, जो कि तीसरी भुजा कौन सी होगी, DQ को समद्विभाजित करती है। तो यहां से ये पता लग गया आपको। तो समीकरण चार ये बना दी थी, समीकरण पांच ये बना दी है, और समीकरण चार व पांच से। चार और पांच से आपको पता लगेगा पी क्यू बराबर क्यू बी बराबर डी पी, तो इसका मतलब ये हो गया तीनों बराबर हो जाएंगे, डी पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू बी। यही आपको सिद्ध करना था, डी पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू बी। इति सिद्धम। इसमें कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.